Hello student, welcome back to my channel competitive by Geeta. तो आज हम आपको बताने जा रहे हैं ललित कला के बारे में, जिसका ऑफिशियल syllabus आ चुका है। तो यहाँ पर आपको बताने जा रहे हैं कि बिहार स्टेट में जो फॉर्म निकले हैं उनका syllabus क्या है और उनकी जो बच्चे पूछ रहे थे कि पेपर फर्स्ट में क्या आएगा, पेपर सेकंड में क्या आ जाएगा, तो इसके बारे में हम पूरा डिस्कशन करेंगे। इसमें संपूर्ण जानकारी है जितना भी ललित कला सब्जेक्ट से रिलेटेड है, ठीक है। तो चलिए फिर पहले देखते हैं कि इसका जो डेट, पहले तो इससे मैंने आपको सबसे पहले बता दिया है इसका फॉर्म के लिए कौन-कौन अप्लाई कर सकता है, कौन-कौन नहीं कर सकता है। अगर किसी ने वॉच नहीं किया है तो आप उस उसको ज़रूर वॉच करिएगा उस वीडियो को, ठीक है। तो चलिए फिर आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर देखते हैं इसका syllabus क्या है। सबसे पहले हम यहाँ पर देखेंगे इसका जो सब्जेक्ट में कितने क्वेश्चंस के मार्क्स होते हैं और कैसा पेपर, पेपर का pattern होता है। तो यहाँ पर पहले देखते हैं इसका विशिष्ट विषय जो 100 मार्क्स का होगा, यानी कि जो पेपर फर्स्ट है वो 100 मार्क्स का होगा, बाकी इसका पेपर जो सेकंड है वो 50 मार्क्स का होगा। कुल टोटल आपका जो मार्क्स होंगे वो 150 होंगे, ठीक है। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं 150 मार्क्स का पेपर है, जिसमें आपको टोटल समय की जो अवधि रहेगी वो ढाई घंटा मात्र रहेगी। तो आप इसको देखिएगा। बाकी हम इसके बारे में देखते हैं कि इसके जो सब्जेक्ट में आता है वो क्या आएगा और इसके सेकंड पेपर में आएगा वो क्या आएगा। तो यहाँ पर देख लेते हैं कि जो पेपर फर्स्ट एक, ये तो मैंने उस पहले ही बता चुकी हूँ कि जो पेपर फर्स्ट है वो एक वस्तुनिष्ठ प्रकार का पेपर है, यानी कि ऑप्शन वाले आएंगे, आपको टिक मार्क करना है। बाकी हर एक पेपर का जो पेपर है मतलब क्वेश्चंस आएंगे, हर किसी के एक मार्क्स होगा, ठीक है। यहाँ पर लिखा हुआ है कि प्रत्येक सही उत्तर के लिए उम्मीदवारों को एक अंक दिया जाएगा, ठीक है। और यहाँ पर ये भी बता देते हैं कि यहाँ पर कुल जो टोटल है बता दिया है कि 150 अंकों का होगा। कुल प्रश्नों की भी संख्या 150 होगी, क्योंकि एक ही अंक मिलेगा तो 150, ठीक है। तो बाकी यहाँ पर है परीक्षा में गलत उत्तर होने के लिए किसी भी प्रकार का नकारात्मक अंकन की योजना नहीं करी गई है। तो यहाँ पर बहुत अच्छा है, आपके पास अच्छी अपॉर्चुनिटी है कि यहाँ पर कोई निगेटिव मार्किंग भी नहीं है, तो आप लोग इसको अच्छे से कर सकते हैं। और बाकी ये भी अच्छी अपॉर्चुनिटी है कि आप लोग का यहाँ पर कोई यूपी टेट की तरह यहाँ पर ऐसा कुछ भी नहीं है कि सिर्फ रीजनिंग, मैथ्स, इंग्लिश ये सब करना है, सिर्फ वो आएगा, वो टोटल 50 मार्क्स का आएगा। बाकी ये अच्छा है कि आप लोग का सब्जेक्ट आ रहा है, इसमें सबसे अच्छी अपॉर्चुनिटी ये आपको मिली है। तो यहाँ पर देखते हैं इसका syllabus क्या है ललित कला का, ठीक है।
यहाँ पर आप लोग देख पा रहे होंगे कि यहाँ पर यूनिट वन लिखा हुआ है, जिसमें यूनिट वन में ललित कला है। ये एक माध्यमिक पेपर है जिसमें आपका पेपर फर्स्ट है, यानी कि नाइन्थ एंड टेंथ का है। तो नाइन्थ और टेंथ में ये जो सब्जेक्ट है ललित कला वालों के लिए बता रहे हैं, क्योंकि इसमें सब्जेक्ट वाइज होता है, जो एस्टेट होता है वो सब्जेक्ट वाइज होता है और हमारा सब्जेक्ट क्या है, ललित कला। तो ललित कला के लिए जो सौ नंबर का मार्क्स है उसके लिए हम देखेंगे कि जो इकाई वन है उसमें क्या-क्या आएगा। कला का अर्थ है, ये बिल्कुल सभी ने पढ़ा है, चित्रकला है, चित्रकला में प्रयुक्त कला सामग्री एवं निर्माण विधियां हैं, वही है पूरा आपका फंडामेंटल है। तो फंडामेंटल पढ़ेंगे पूरा इसमें। फिर है इकाई सेकंड। इकाई सेकंड में आप लोग को थोड़ा सा बड़ा भी, इसको बड़ा भी कर लेते हैं तो आप लोग को अच्छे से दिखेगा, ठीक है। तो इकाई टू में देखते हैं क्या है। इकाई टू में है, ये चैप्टर वाइज ही है, आप लोग अच्छे से देख सकते हैं, ठीक है। तो ये इकाई टू है, तो इसमें मूर्ति कला, पूरा मूर्ति कला का सामग्री, निर्माण विधियां, वास्तुशिल्प, ये भी आप लोग को पढ़ाया है। सब लोगों ने बहुत अच्छा सा ये टॉपिक भी तैयार कर ही रखा होगा। बाकी हम इकाई थ्री की तरफ बढ़ते हैं। छापा कला दिया है इसमें, छापा कला, प्रयुक्त कला सामग्री और निर्माण विधियां, यानी कि पूरा ग्राफिक की जो टेक्निक है वो पूरा आएगा इसमें। इवन इसका मेथड, प्रोसेस सब यहाँ पूछा जाएगा, ठीक है। ये चैप्टर तो मैंने आपको बहुत अच्छे से पढ़ा दिया है, तो आई होप कि आप लोग को इतना तो बहुत अच्छे से आ गया हो कि आप लोग एग्जाम में कर सकते हैं। अब हम देखते हैं इकाई फोर का है, व्यावहारिक कला है। यहाँ पर व्यवहारिक कला में प्रयुक्त कला सामग्री एवं निर्माण विधियां हैं। व्यवहारिक कला में क्या देखेंगे, जितनी भी अप्लाई आर्ट होती हैं वो सब आप लोग यहाँ पर देखेंगे, जितनी कला सामग्री, निर्माण विधियाँ वो सब यहाँ पर देखेंगे, ठीक है। बाकी आप लोग को अगर ये भी टॉपिक नहीं समझ में आ रहा, ये भी आप लोग को पढ़ा देंगे कि इसमें भी क्या-क्या है। बाकी हम इकाई फाइव की बात करते हैं, भारतीय कला इतिहास। भारतीय कला इतिहास आएगा, यानी कि जो आप इंडियन आर्ट पढ़ते हैं वो सभी यहाँ पूछा जाएगा, चाहे आपका सिंधु हो या आपका अजंता हो या पहाड़ी हो या राजस्थानी हो। अब हम देखते हैं इकाई सिक्स की बात करते हैं, जिसमें विश्व की कला इतिहास आएगी, यानी कि आप लोग जो वेस्टर्न पढ़ते हैं वो पूरा आएगा। इकाई सेवन में है डिज़ाइन है, कला एवं तकनीक है, ठीक है। तो ये भी आप लोगों का ये भी पूछा जाएगा। इकाई सेवन में डिज़ाइन एवं कला एवं तकनीक हो जाएगा। ये भी फंडामेंटल में आप लोग पढ़ लेंगे, डिज़ाइन एवं कला तकनीक में, या आपका लोक कला से जितना भी है वो सब यहाँ पर आ जाएगा। कला और तकनीक जो भी आप लोग फंडामेंटल पढ़ते हैं वो सब आएगा। बाकी यहाँ पर एट है इकाई विश्व फोटोग्राफी। फोटोग्राफी में जितना भी आप लोग को कराया है वो सभी यहाँ पर पूछा जाएगा, नॉर्मल ही क्वेश्चन रहेंगे।
बाकी इकाई नाइन है भारतीय सौंदर्य शास्त्र, पाश्चात्य सौंदर्य शास्त्र, भारतीय प्रतिमा विज्ञान, यानी कि जितना भी आप लोगों ने एस्थेटिक पढ़ा है वो सब आएगा, यानी कि भारतीय भी पूछा जाएगा, पाश्चात्य वाला भी पूछा जाएगा, यानी कि प्लेटो, अरस्तु ये सब पूछे जाएंगे। और इंडियन चाहे आपका मैथिली शरण गुप्त हो या फिर आपका रविन्द्रनाथ टैगोर हो या जयशंकर प्रसाद हो, जितने भी हैं यहाँ पर सौंदर्य शास्त्री, वो सब के सब आपको यहाँ पर ये देखना है, ठीक है। अब हम देखते हैं भारतीय प्रतिमा विज्ञान। भारतीय प्रतिमा विज्ञान में वही सब पढ़ना है, आपका जो मूर्ति है वही चीज़ है। बाकी इकाई टेन में है कला संयोजन के सिद्धांत, कला के तत्व है। तो कला के तत्व ये जितना भी पढ़ते हैं वो सब, मतलब टोटल मान के चलिए कि आप लोगों को पूरा syllabus है, इसमें कुछ भी ऐसा टॉपिक मुझे नहीं लगा कि इसमें वो टॉपिक नहीं पढ़ना है, ठीक है। तो ये पूरा टॉपिक आपको पढ़ना है। बाकी हम इकाई इलेवन में देखते हैं लोक कला है, आदिम कला है, क्राफ्ट है, ये सब आपको पढ़ना है। समकालीन कला प्रवृत्तियां हैं, यानी कि जितनी भी समकालीन प्रवृत्तियां जितना भी आप लोग देखते हैं वो सब यहाँ पर देखने को मिलेगा, ठीक है। तो इकाई थर्टीन में है दृश्य कला का अन्य विधाओं में अंतः संबंध है, प्रचलित कला विधाएं हैं। बाकी ये टॉपिक का अगर आप कोई भी टॉपिक नहीं समझ में आ रहा है तो आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, उसको भी पूरा डिटेल्स में बता देंगे, ठीक है। कुछ बच्चों को तो समझ में आ रहा होगा, कुछ हो सकते हैं कि उनको एक दो पॉइंट्स नहीं समझ में आ रहे हो तो आप कमेंट में ज़रूर बताइएगा। बाकी इससे रिलेटेड जो भी आप लोग को नहीं समझ में आता है वो टॉपिक वो आपको पूरा करा दिया जाएगा, ठीक है। तो आप लोग इसकी फर्स्ट पेपर की तो बिल्कुल भी टेंशन मत लीजिएगा, जो यूनिट वन का पेपर है, ठीक है। अब हम देखते हैं इकाई फोर्टीन का। इकाई फोर्टीन में प्रमुख कलाकार की कृतियां हैं, ये करेंगे। समकालीन कला प्रवृत्तियां जैसे कि जो ट्रेंडिंग में चल रही हैं वो सब यहाँ पर पूछी जाएंगी, ठीक है। अब हम जैसे कि पॉप आर्ट हो गया और ये सब पूछा जाएगा। बाकी है यहाँ पर कला समीक्षा है, कला लेखन एवं प्रमुख पुस्तकें, पत्रिकाएं हैं, कला दीर्घाएं, संग्रहालय, कला प्रबंधन, मतलब टोटल पूरा मुझे तो पूरा आपका syllabus दिख रहा है, कुछ भी ऐसा नहीं है जो ना पूछा जाए। आप लोग बस जितना syllabus है, अगर आप लोगों ने इतना syllabus में याद कर लिया है, बाकी तो सब लोग की तैयारी हो ही चुकी होगी, बाकी तो यूपी टीजीटी का इंतज़ार करते करते तो लोगों का हो ही चुका होगा, मतलब ज़्यादा काफ़ी ज़्यादा प्रिपरेशन हो गई है, क्योंकि अभी नेट का भी एग्ज़ाम था तो नेट का भी एग्ज़ाम हो चुका है, ई एम आर एस का भी पेपर होने वाला है, तो बहुत सारे स्टूडेंट की तो काफ़ी हद तक तैयारी अच्छी हो गई होगी। इसका देखो पेपर हो सकता है कि मार्च में पेपर हो जाए, देखो संभावना ज़्यादा है कि हाँ मार्च में पेपर हो सकता है, ठीक है। बाकी हम यहाँ पर इसकी बात करते हैं कि जो सेकंड, इसमें बहुत लोगों को कन्फ्यूज़न था कि यूनिट सेकंड में क्या आएगा, तो यूनिट सेकंड में देखते हैं।
यहाँ पर जो यूनिट सेकंड है वो क्या है कि जैसे 100 नंबर का तो हो गया जो आपका सब्जेक्ट से रिलेटेड है। अब यहाँ पर देखते हैं कि जो syllabus art of teaching and other skills state 2023, तो ये जो पेपर है वो यूनिट सेकंड में क्या आएगा, जो 50 नंबर का है, टोटल कितना है, 50 नंबर का है। अदर स्किल हम बाद में देखेंगे, पहले हम देखेंगे art of teaching. Art of teaching में क्या क्या आएगा, जैसे कि ये पूरा आर्ट ऑफ टीचिंग के देखो यहाँ पर कितने अच्छा मार्क्स है कि 30 मार्क्स हैं। ये बहुत ही अच्छा टॉपिक होता है आर्ट ऑफ टीचिंग, यानी कि एक ये कह सकते हैं कि एक क्लासरूम का, एक टीचर का और एक बच्चे का, इन तीनों का जो होता है संबंध क्या एक दूसरे से होता है और इसमें क्या क्या, मतलब आप लोगों ने वो पढ़ा होगा, बाल शिक्षा पढ़ी होगी, चाइल्ड डेवलपमेंट पढ़ा होगा, सेम वही है। तो वही है जो art of teaching, teaching aptitude से यहाँ पर क्वेश्चन पूछे जाएंगे। बीएड करा होगा बहुत सारे स्टूडेंट ने तो उनको पता होगा, पढ़ा होगा, तो ये टॉपिक अच्छा है, तो आप लोग इसमें आसानी से कम से कम 30 में से 20 मार्क्स आराम से ला सकते हैं। 20 तो आराम से मार्क्स आ जाएंगे क्योंकि इसमें क्वेश्चन ज़्यादा टफ नहीं होते हैं। अगर इसको अच्छे से पढ़ा होगा किसी ने तो आप लोग आराम से इसको कर सकते हैं, समझ कर पढ़ा होगा तो ठीक है। इसमें बस ये है कि समझना है, इसमें कोई रटने वाली चीज़ नहीं है। टीचिंग एप्टीट्यूड में ये सारा आप लोगों को समझना है। अब यहाँ पर देखो आर्ट ऑफ टीचिंग के जो 30 मार्क्स का है वो क्या-क्या है, तो उसमें जो दिया है, यहाँ पर इसको थोड़ा सा बड़ा कर देती हूँ तो अब आप लोग को अच्छे से दिखाई दे रहा होगा, ठीक है। तो ये टीचिंग एंड लर्निंग है, मीनिंग, प्रोसेस, करेक्टर्स ये है, एंड टेक्निकल ऑब्जेक्टिव्स हैं। और यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं यही सब है, टीचिंग मेथड है, लेसन प्लान है, आपका माइक्रो टीचिंग है, इफेक्टिव ये है क्या, ecosystem and text book and library, qualities of teacher, evaluation, evaluation है यहाँ पर, इवैल्यूएशन, इवैल्यूएशन एंड ये जो भी है, ठीक है, ये असेसमेंट ऑफ फॉर लर्निंग, ये जितना भी है आप लोग आराम से इसमें कर सकते हैं। अगर ये भी नहीं समझ में आ रहा है तो आपको यहाँ पर हिंदी में भी बता देते हैं। Curriculum, factors, effectors, teaching and learning, teaching aids, teaching aids and hands on learning, ये सब यहाँ पर जो है वो पूरा ही जो दिया है आप लोग देख सकते हैं। अगर इसके बाद भी नहीं समझ में आता है तो आपको हिंदी में भी बता देते हैं कैसा है इसका पैटर्न। आप लोग को यहाँ पर दिख रहा होगा पेपर फर्स्ट का जो है, मतलब यूनिट वन का, तो यूनिट वन में जो बताया था हिंदी में वही चीज़ है, ठीक है। तो हिंदी में अगर आप लोग देखना चाहें तो यहाँ से देख सकते हैं, जैसे कि चाइल्ड डेवलपमेंट एंड पेडागॉजी का ये देख सकते हैं, जैसे कि बाल विकास को प्रभावित करने वाले कारक, बाल विकास के आयाम, किशोरावस्था, सीखने की प्रक्रिया, सीखने के सिद्धांत, बच्चों की प्रक्रिया एवं विविध संदर्भ संदर्भ बनाती हैं, अध्यापन का आयोजन, कक्षा कक्षा प्रबंधन एंड बाल केंद्रित शिक्षण और योग्यता आधारित शिक्षण की अवधारणा। और यही चीज़ बताया था मूल्यांकन, व्यक्तिभेद, मतभेद। देखो यहाँ पर अगर आप लोग कोई भी मार्केट में बहुत सारी बुक्स होती हैं, अगर आपको कोई भी लैंग्वेज अच्छी लगती है तो आप लोग परचेज कर सकते हैं। एस्टेट की जो फर्स्ट पेपर की बहुत सारी बुक्स आती हैं तो आप लोग आराम से परचेज़ कर सकते हैं। ऐसा नहीं है कि मार्केट में बुक नहीं मिलती है, तो आप लोग एक बुक पढ़ लीजिएगा, अगर अच्छे से पढ़ लेते हैं तो आराम से पचास में से आराम से कम से कम ट्वेंटी फाइव मार्क्स आराम से लेकर आ सकते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ बाकी बता ही दिया है कि इसमें सेवेंटी मार्क्स का आप लोग का बहुत ज़रूरी है वन फिफ्टी में से, ठीक है। तो ये नहीं कि सेवेंटी फाइव आए तो आप लोग पास माने जाएंगे, बिल्कुल भी नहीं। यहाँ पर आप लोग को टोटल मार्क्स कितना होना चाहिए, सेवेंटी सिक्स तो होने चाहिए, तभी आप पास माने जाएंगे, नहीं तो अन्यथा अगर सेवेंटी फाइव आते हैं तब भी आप अनुत्तीर्ण माने जाएंगे, ठीक है। तो ये तो हो गया पहला जो यूनिट सेकंड का है, ठीक है, उसको बता रही हूँ। अब हम देखेंगे यहाँ पर जो यूनिट, यूनिट फर्स्ट में तो देख लिया, यूनिट फर्स्ट में क्या था, हमारा सब्जेक्ट था, ठीक है। यूनिट फर्स्ट में क्या था, हमारा सब्जेक्ट था। और यूनिट सेकंड में देखा था कि यूनिट सेकंड में जो ए वाला पार्ट है उसमें वो क्या है, चाइल्ड डेवलपमेंट, ठीक है, एंड पेडागॉजी है। अब हम देखेंगे जो बी ऑप्शन का है, यानी कि यूनिट सेकंड का बी पार्ट है, उसको देखते हैं उसमें क्या आएगा, ठीक है, जो अदर स्किल वाला पार्ट है, ठीक है। तो अदर स्किल पर पहुंचते हैं। तो ये वाला तो हो गया है अदर स्किल, ठीक है। तो ये वाला बता दिया है यूनिट सेकंड का आर्ट ऑफ टीचिंग। ये अभी हम 50 मार्क्स की बात कर रहे हैं, 100 मार्क्स हो गया है ना। अब हम बात कर रहे हैं 50 मार्क्स की बात कर रहे हैं। तो यूनिट सेकंड का जो ए वाला पार्ट है आर्ट ऑफ टीचिंग, मैंने हिंदी इंग्लिश दोनों में ही बता दिया है, आप लोग को जैसा अच्छा लगे आप लोग वहाँ से देख सकते हैं, ठीक है। तो ये पूरा इतना है, यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं, ये पूरा आर्ट ऑफ टीचिंग का है। अब हम देखते हैं यहाँ पर अदर स्किल। तो अदर स्किल में क्या है आपको बताना है कि अदर स्किल में क्या-क्या आएगा। अदर स्किल में भी बहुत अच्छा है कि आप लोग यहाँ पर जनरल नॉलेज का क्वेश्चंस हैं। जी का, का तो जीके का तो कोई भी लिमिट है ही नहीं, जीके में तो कुछ भी क्वेश्चंस करे जाते हैं, इसकी तो जितनी किताबें पढ़ लो उतने ही कम होते हैं, ये आप लोग भी जानते हैं, इसमें तो होता ही ऐसा है। लेकिन आप लोग जीके का नॉर्मल जो पढ़ भी लेते हैं तब भी यहाँ पर टॉपिक में दिया है कि जीके में आप लोग को क्या-क्या पढ़ना है, एनवायरनमेंट साइंस में क्या पढ़ना है, मैथमेटिक्स एप्टीट्यूड में क्या पढ़ना है एंड लॉजिकल रीजनिंग में क्या-क्या पढ़ना है, ठीक है। तो ये चीज़ मैंने आप लोग को पूरा कंप्लीट बता ही दिया है, आप लोग उसको अच्छे से देखिएगा। बाकी तो मार्केट में बहुत सारी बुक्स मिलती हैं आप यहाँ पर, तो आप लोग उसको कोई सी भी परचेज़ कर सकते हैं। तो आप लोग को बहुत अच्छा मैटर मिल जाएगा कि जीके में कौन-कौन से क्या पढ़े, या एनवायरनमेंट में, या मैथमेटिकल एप्टीट्यूड में, लॉजिकल रीजनिंग। अगर आपको लगता है कि कोई सा टॉपिक बहुत ज़्यादा वीक है तो आप लोग उसको छोड़ भी सकते हैं, क्योंकि हो सकता है कि क्योंकि टाइम वेस्ट करने से कोई मतलब नहीं है, क्योंकि यहाँ पर आप लोगों को बस ये है कि स्टेट क्लियर करना है कि आप लोगों को 150 में से कम से कम वन सॉरी वन फिफ्टी में से कम से कम आप लोग को 70 मार्क्स लेकर आने हैं तो आप पास माने जाएंगे, ठीक है। तो बाकी अगर 75 अगर आते हैं तो आप पास नहीं माने जाएंगे। ये मैंने आप लोगों को पहले ही बता चुकी हूँ। बाकी पूरा पेपर का पैटर्न बता दिया है, पूरा syllabus बता दिया है। आप लोग एक फर्स्ट पेपर के लिए एक मार्केट से, क्योंकि यहाँ पर खुद से पढ़ेंगे कुछ पता नहीं चलेगा, बिल्कुल भी नहीं पता चलेगा। एक मार्केट से बुक परचेज करिएगा, उसको देखिएगा, आराम से आपका फर्स्ट पेपर क्लियर हो जाएगा, ठीक है। मतलब सॉरी अदर ये यूनिट सेकंड वाला फर्स्ट पेपर तो आराम से यूं ही क्लियर कर लेंगे, उसमें तो कम से कम हंड्रेड में से आप लोग कम से कम मान के चलिए सेवेंटी क्वेश्चंस राइट कर सकते हैं। सत्तर क्वेश्चन आपके बिल्कुल भी जो है सही जाएंगे। कम से कम थर्टी क्वेश्चन का जो बहुत बिल्कुल पढ़ा होगा आप लोग सत्तर क्वेश्चन आराम से कर सकते हैं। इसमें ज़्यादा इतना टफ नहीं होगा, बिल्कुल जो आपने पढ़ा है वही चीज़ आएगा। जो आप लोगों ने बिहार स्टेट के लिए भी बीपीएससी का आया था, अभी आप लोग पेपर भी देकर आए थे, तो वही चीज़ है, उससे रिलेटेड ही कैस-, कैसे ही क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो आराम, आराम से आप लोग ये सब कर सकते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ पूरा बता दिया है, बाकी यहाँ पर और कुछ बताने वाला नहीं है। हाँ, एक फ़ीस वाला और बता देते हैं। बच्चों कह रहे थे कि मैम आपने फ़ीस नहीं बताई कि फ़ीस कितनी कितनी किसकी क्या होगी, चलो उसको भी बता देते हैं उनके लिए क्या क्या है। ये सब डेट तो मैंने पहले ही आपको बता दी थी कि जो फॉर्म फिल करने की डेट है वो चौदह से स्टार्ट हो चुकी है। यहाँ पर जो लास्ट डेट है वो दो डेट है, ठीक है। तो दो जनवरी तक आप लोग फॉर्म फिल कर दीजिएगा, उससे पहले ही कर दीजिएगा, फॉर्म तो फिल करना ही है, बाकी आप लोग उसको फॉर्म फिल करिएगा, ठीक है। बाकी यहाँ पर नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं कि जो एग्ज़ाम का फ़ी लास्ट डेट जो है वो दो ही है, ठीक है। एग्ज़ाम डेट होगा वो एज पर शेड्यूल होगा, ठीक है। तो यहाँ पर एग्ज़ाम की कोई डेट नहीं दी है, लेकिन हाँ संभावना है कि मार्च तक एग्ज़ाम हो सकता है, ठीक है। ज़्यादातर संभावना है कि मार्च तक एग्ज़ाम हो जाए। बाकी admit card available before exam, exam से पहले आपका एडमिट कार्ड हो जाएगा, ठीक है। तो बाकी यहाँ पर फ़ीस के लिए बच्चे पूछ रहे थे कि मैम फ़ीस क्या है, तो आप लोग देख सकते हैं कि जो जनरल की फ़ीस है वो 1960 है, एससी की, एसटी एन पी एच जो है 760। और बोथ पेपर अगर आप लोग को देना है, वैसे बोथ तो पेपर नहीं देगा, बोथ तो बोथ के लिए तो वैकेंसी भी नहीं है ललित कला वालों के लिए, तो वो उनकी कोई ज़रूरत है नहीं। बाकी आप लोग यहाँ पर फ़ीस मेंशन दी है, अगर यहाँ पर कोई अदर सब्जेक्ट से फिल करना चाहता है तो आप लोग कर सकते हैं, लेकिन उनके लिए बीएड मांगा है। अगर आप लोग हिंदी से फिल करना चाहता है, बाई चांस किसी के पास टेक्निकल आर्ट है और अगर आप लोग भरना चाहते हैं कि हम भी एस्टेट का फॉर्म दे दें, तो आप लोग के लिए क्या होना चाहिए, उस सब्जेक्ट में मतलब स्नातक तो होना चाहिए, स्नातक के साथ साथ आपका बीएड होना चाहिए, तभी आप लोग फॉर्म फिल कर सकते हैं। क्योंकि इसमें सिर्फ चार ही सब्जेक्ट ऐसे दिए हैं जिनमें बीएड नहीं मांगा है। एक है यहाँ पर शारीरिक शिक्षा है, एक ललित कला है और एक नृत्य कला है और एक संगीत कला है। ये चार ऐसे सब्जेक्ट हैं जो जिसमें बीएड नहीं मांगा है, बाकी सबके लिए बीएड मांगा है, तो बीएड ज़रूरी है। अगर आप लोग बाई चांस कोई स्टूडेंट नहीं फॉर्म फिल कर पाता है ग्रेजुएशन में, अगर उसका सब्जेक्ट आर्ट नहीं है तो आप अदर सब्जेक्ट से भरना चाहते हैं तो आपका बीएड होना ज़रूरी है, ठीक है। तो आप फॉर्म फिल कर सकते हैं। बाकी यहाँ पर फीस दी है तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। बाकी आपको पूरा यहाँ पर बता दिया है। अगर इसके अलावा भी अगर कोई डाउट है तो आप लोग कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, उसका रिप्लाई तुरंत किया जाएगा, ठीक है। तो ये तो रहेगा पूरा syllabus, पूरा सब कुछ बता दिया है। ओके, थैंक यू एवरीवन। अगर आपको समझ में आया है, वीडियो अच्छी लगी है तो आप इसे लाइक ज़रूर करिएगा और जो है कमेंट भी ज़रूर करिएगा कि ताकि आप लोग की जो प्रॉब्लम है उसको भी सोल्यूशन निकाला जाए, ठीक है। Okay, thank you everyone.